Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज़ को, साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, Examdwar चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं इंद्रजीत हाजिर हूँ आप सबके सामने GK का ये टॉपिक लेकर। इसमें हम बात करेंगे सबसे महत्वपूर्ण 20 प्रश्न GK के, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, तो आप इसे पूरा देखें, अंत तक देखें, साथ ही इस वीडियो को सभी दोस्तों में शेयर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं अपना ये GK का पहला सेशन। क्या आपको सरकारी नौकरी चाहिए? अगर सरकारी नौकरी चाहिए तो बेहतर ऑनलाइन तैयारी के लिए Examdwar चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ आपको बेहतर तैयारी कराई जाती है सरकारी नौकरी की। H T T P dot YouTube dot com slash Examdwar search करें और Examdwar चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं अपना ये शानदार टॉपिक, GK का शानदार टॉपिक। सबसे पहला प्रश्न है हमारा, सबसे पहले सूरज निकलता है। सूरज सबसे पहले कहाँ निकलता है? इसके ऑप्शन है सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में, केरल में या नागालैंड में। तो भारत का कौन सा राज्य है जहाँ सबसे पहले सूरज निकलता है, ये हमें बताना है। और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अरुणाचल प्रदेश। सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में सूरज निकलता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। प्रश्न नंबर है हमारा दो। दूसरा प्रश्न है, डाक में pin, P I N, pin number का पूरा नाम क्या होता है? आप लोग अक्सर सुनते हैं या देखे होंगे पिन नंबर, आपका कोड कितना है, पिन कोड कितना है, पिन नंबर तो आप जानते हैं, लेकिन पिन, पिन, पिन का फुल फॉर्म क्या होता है ये हमें बताना है। इसके ऑप्शन है postal index numerical, postal index number या पोस्टल इंडेक्स नंबर्स या पिन इंडेक्स नंबर। तो क्या होता है पिन का फुल फॉर्म? तो पिन का फुल फॉर्म होता है पोस्टल इंडेक्स नंबर, यानी ऑप्शन टू इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है हमारा तीसरा, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है? ऑप्शन है महाराणा प्रताप, चंद्रगुप्त मौर्य, भरत चक्रवर्ती या अशोका मौर्य। तो किस चक्रवर्ती राजा के नाम पे, किस प्रतापी राजा के नाम पे भारत का नाम, भारत का नाम पड़ा था? तो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन सी भरत चक्रवर्ती। भरत चक्रवर्ती के नाम पर भारत नाम की उत्पत्ति का सम, का संबंध है। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौथा, भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? कौन सा शहर है जो सबसे बड़ा है? ऑप्शन है मुंबई, कोलकाता, दिल्ली या मद्रास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मुंबई। भारत का सबसे बड़ा शहर मुंबई है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे।
अगला प्रश्न है हमारा, भारत की प्रथम रेलगाड़ी द्वारा कितनी दूरी तय की गई थी? भारत, भारत में सबसे पहले जो रेलगाड़ी चलाई गई उसके द्वारा कितनी दूरी तय की गई थी? ऑप्शन है चवालीस किलोमीटर, चौंतीस किलोमीटर, चौबीस किलोमीटर या छत्तीस किलोमीटर। तो जो भारत द्वारा पहली रेलगाड़ी चलाई गई थी उसके द्वारा चौंतीस किलोमीटर की दूरी तय की गई थी, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। और मुंबई से थाने के बीच ये रेलगाड़ी चली थी, पूरे चौंतीस किलोमीटर की दूरी तय की थी। चलिए चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर सिक्स, भारत द्वारा निर्मित सुपर कंप्यूटर है। भारत द्वारा निर्मित सुपर कंप्यूटर कौन सा है ये हमें बताना है। और इसके ऑप्शन है ये नहा थ्री, जे एट, परम दस हज़ार या टी थ्री ए। तो भारत द्वारा निर्मित सुपर कंप्यूटर का नाम है ऑप्शन सी परम दस हज़ार, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है हमारा, कोहिमा है। कोहिमा क्या है? तो कोहिमा, कोहिमा क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नागालैंड की राजधानी को कोहिमा कहा जाता है, यानी नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। कोहिमा नागालैंड की राजधानी है। चलिए आगे चलते हैं। और एक चीज़ और मैं बता दूं, सिक्किम, सिक्किम की राजधानी क्या है? सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम। और लास्ट है हमारा नागालैंड, तो नागालैंड की राजधानी है हमारी कोहिमा। कोहिमा किसकी राजधानी है? नागालैंड की। तो सात का ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, पंडित झावरमल शर्मा पुरस्कार का संबंध किससे है? इसके ऑप्शन है साहित्य व संस्कृति से, ललित कला से, पत्रकारिता से या आदिवासी कल्याण से। तो पंडित झावरमल शर्मा पुरस्कार का संबंध किससे है? तो ये है ऑप्शन सी पत्रकारिता से। साथ ही पुलित्जर पुरस्कार, कौन सा? पुलित्जर पुरस्कार भी पत्रकारिता के क्षेत्र में ही दिया जाता है, ये भी याद रखना है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? ऑप्शन है अट्टू, घोड़ा, ऊंट या गधा। गधा। तो रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? रेगिस्तान का जहाज ऑप्शन सी ऊंट को कहा जाता है। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? और इसके ऑप्शन है इटली, भारत, सिंगापुर या जापान।
तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये की गई थी ऑप्शन सी सिंगापुर। सिंगापुर में आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर ग्यारह, शतरंज का जन्म किस देश में हुआ था? शतरंज किस देश में शुरुआत की गई थी शतरंज खेलने की? और इसके ऑप्शन है रूस, अमेरिका, भारत या चीन। तो वो कौन सा देश है जहां शतरंज खेल सबसे पहले शुरू हुआ था? ये हुआ था ऑप्शन तीन भारत। शतरंज का खेल सबसे पहले भारत में शुरू किया गया था। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? और इसके ऑप्शन है मोहम्मद इकबाल, सर सैयद अहमद, चौधरी रहमत अली या मोहम्मद अली जिन्ना। तो पाकिस्तान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो ये किया था चौधरी रहमत अली ने, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। चलिए चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है हमारा, भारत छोड़ो आंदोलन के नेताओं को गिरफ्तार करने के लिए ब्रिटिश शासक द्वारा चलाया गया ऑपरेशन क्या था? कौन सा ऑपरेशन था जिसके द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन के नेताओं को गिरफ्तार किया गया था? ऑप्शन है operation Thunderbolt, operation blue star, operation zero hour या ऑपरेशन रिंडरपेस्ट। तो क्या चलाया गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा option C operation zero hour. Bharat छोड़ो आंदोलन में नेताओं में शामिल, भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल सभी नेताओं को गिरफ्तार करने के लिए अंग्रेज सरकार यानी ब्रिटिश सरकार द्वारा ऑपरेशन जीरो आवर चलाया गया था, जिसके तहत सभी को गिरफ्तार किया गया। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर चौदह, किस मुगल शासक ने जजिया कर को समाप्त किया? जजिया कर को किसने समाप्त किया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन है नादिर शाह, शाहजहां, अकबर या जहांगीर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अकबर। अकबर ने जजिया कर को समाप्त कर दिया था। चलिए यहीं से एक और प्रश्न बनता है कि जजिया कर को अकबर ने तो समाप्त किया, लेकिन इसे फिर से किसने लागू किया था? किसको? जजिया कर को अकबर द्वारा समाप्त कर दिया गया, लेकिन इसे फिर से लागू कर दिया गया। वो किसके द्वारा किया गया था? तो फिर से इसे औरंगजेब ने लागू कर दिया था। किसने? औरंगजेब। औरंगजेब ने इसे जजिया कर को, जजिया कर को फिर से लागू कर दिया था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। गदर पार्टी को किसने संस्थापित किया? गदर पार्टी की स्थापना किसने की, ये हमें बताना है। ऑप्शन है चंद्रशेखर आजाद, लाला हरदयाल, हरदयाल है यहाँ लाला हरदयाल होगा, लाला हरदयाल, बाल गंगाधर तिलक या भगत सिंह। तो गदर पार्टी को किसने स्थापित किया था? तो ये किया था ऑप्शन बी यानी लाला हरदयाल ने। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है हमारा, शांति निकेतन की शुरुआत किसने की थी? शांति निकेतन की शुरुआत किसके द्वारा की गई? ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर, दयानंद सरस्वती, मोतीलाल नेहरू या केशव चंद्र सेन। तो शांति निकेतन की शुरुआत किसने की थी? तो ये किया था ऑप्शन ए रविंद्रनाथ टैगोर ने। और इसकी शुरुआत कहाँ की गई थी? तो ये कलकत्ता में की गई थी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है हमारा, Examdwar चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो Examdwar चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को भी दबा ले। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सत्रह, नई दिल्ली का डिजाइन किसने बनवाया था या किसने बनाया था? नई दिल्ली का डिजाइन किसने बनाया था? ऑप्शन है Edwin Lutyens, Adam Smith, Madam Jersey या डॉक्टर जॉन। तो कौन सा था जिसने दिल्ली का, नई दिल्ली का डिजाइन तैयार किया था? तो ये किया था ऑप्शन ए यानी एडविन लुटियंस ने। एडविन लुटियंस ने नई दिल्ली का डिजाइन तैयार किया था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। रॉक गार्डन का, रॉक गार्डन कहाँ स्थित है? ऑप्शन है चंडीगढ़, दिल्ली, अजमेर या बिहार। तो, तो रॉक गार्डन कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है ऑप्शन बी चंडीगढ़ में। चंडीगढ़ में रॉक गार्डन स्थित है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस है हमारा, कलकत्ता से दिल्ली भारत की राजधानी बनाने की घोषणा कब की गई थी? ऑप्शन है 1911 में, 1921 में, 1855 में या 1900 में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर होगा ऑप्शन ए 1911 में। 1911 में कलकत्ता से दिल्ली भारत की राजधानी बनाने की घोषणा की गई थी और 1912 में इसे स्थानांतरित कर दिया गया था, यानी 1912 में इसे दिल्ली को राजधानी बना दिया गया था। कब? 1912 में बना दिया गया था और 1911 में बनाने की घोषणा की गई थी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 और आज का हमारा ये अंतिम क्वेश्चन है। मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज यानी अलीगढ़ के संस्थापक कौन थे? मोहम्मद, मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है खुदा बख्श, अब्दुल लतीफ़, सर सैयद अहमद खां या अब्दुल गफ्फार खां। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर होगा ऑप्शन सी सर सैयद अहमद खां ये मोहम्मद मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के संस्थापक थे। इसी अंतिम क्वेश्चन के साथ आज का हमारा सेशन समाप्त होता है। अगर आप Examdwar चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन है उसे भी दबा ले, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Examdwar चैनल पे आपको Math, GK और REASONING के वीडियो मिलेंगे। सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध है, वहां से आप हमारे सभी वीडियो देख सकते हैं। साथ ही आप हमसे WhatsApp group के माध्यम से जुड़ सकते हैं, इसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमें INSTRAGRAM, TELEGRAM, FACEBOOK सभी पे एट द रेट Examdwar Search करके हमसे जुड़ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।